हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
नमस्ते, श्री कृष्णा, श्री राधे, बहुत बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं jyotish disha satya ki raah अपने दोस्त santosh santoshi के साथ। यह है स्पेशल और मैं हूं आपके साथ आज एक ऐसे विषय को लेकर के जो आप सबके लिए कई मामलों में बेहद खास होता है। आज फिर से एक बार हम रिश्तों की तरफ बढ़ रहे हैं। क्या करें, समस्याएं ही ऐसी लोग ले लेकर के आ जाते हैं कि हमें उस दिशा में नया नया विषय मिल जाता है, नया नया विषय मिल जाता है। एक गीत है, देखिए अभ्यास अभ्यास की बात। हम आप हमारे परिजन हैं, आप हमारे दोस्त हैं, हम आप मिल करके कुछ करेंगे, कुछ खास करेंगे। ये खास तभी होगा जब हम अपनी शक्तियों को, अपने विचारों की शक्तियों को एक अलग दिशा में लेकर के चलेंगे, एक पॉजिटिव दिशा में लेकर के चलेंगे। तो गीत बहुत प्यारा सा है और उसके बोल बहुत प्यारे हैं, लिरिक बहुत प्यारा है। तुम अगर मुझको ना चाहो तो कोई बात नहीं, तुम किसी गैर को चाहोगी तो मुश्किल होगी। मतलब ये कहने का है, आज का विषय हमारा यही है कि हमारा कोई अपना, हम उस पर अपना अधिकार जमाने लग जाते हैं, जताने लग जाते हैं, बांधने लग जाते हैं। हम चाहते हैं कि वो सिर्फ हमारा ही बनकर रहे, जिसको हम इंग्लिश की भाषा में पॉजेसिवनेस कहते हैं। अब ये पॉजेसिवनेस ठीक तो है एक सीमा तक, लेकिन अति सर्वत्र वर्जयेत के हिसाब से एक सीमा के बाद ये जैसे लगता है कि एक बंधन है, एक थोपना है। तुम मुझसे क्यों हंस के बात कर रही थी, तुम मुझसे क्यों बोल रहे थे, तुम मुझसे क्यों चैटिंग कर रहे थे, स्क्रीनशॉट दिखाओ, ये करो वो करो। ये विचार हमारे रिश्तों को खोखला कर देते हैं। इसमें कहीं ना कहीं अविश्वास की बू आती है। अविश्वास शब्द अपने आप में ही बहुत बड़ा एक मार है, बहुत बड़ा एक नकारात्मक शब्द है अविश्वास, जो किसी भी रिश्ते को काटने के लिए, जड़ से उखाड़ने के लिए काफ़ी है। ये अविश्वास हर रिश्ते में होता है, हर विचारों में होता है, हर भावनाओं में होता है।
शादी के 10 साल बीत गए, 15 साल बीत गए, किसी भी कारणवश कोई अन्य हमारे समझ में आने लग जाता है, हम उसके साथ थोड़ा सा वक्त बिताने लग जाते हैं, उसके साथ हंसने बोलने बात करने लग जाते हैं। इसमें सामने वाला, अच्छा, उसके साथ हमारे वक्त बिताने से हमारे अगर दाम्पत्य जीवन पर किसी प्रकार का असर नहीं पड़ रहा है तो हम उससे गुरेज क्यों करते हैं? हम उस चीज़ को बहुत नेगेटिव क्यों मानते हैं? आपके हिस्से का जो है वो तो आपको मिलेगा और मिल रहा है। अब उस पर आप अंकुश लगाना शुरू कर दें, लड़की को भी, लड़के को भी, पति भी, पत्नी भी, दोनों करना शुरू कर दें, फिर क्या होगा? फिर वो चीज़ें चोरी चोरी होने लग जाएंगी। आपने एक बार खुल्लम खुल्ला देखा, मना किया, नहीं माना, चोरी चोरी शुरू हुआ। अब यही अविश्वास बढ़ने लगा कि अच्छा आपने मना किया, उसके बाद भी तुम ऐसे शुरू कर दिए, तुम ऐसे कर रहे हो, तुम ऐसे कर रही हो। स्थिति बहुत दुरूह हो जाती है, दुरूह हो जाती है और नतीजा ये निकलता है कि कई बार 15-20 साल के रिश्ते के बाद भी डाइवोर्स की नौबत आ जाती है और सेपरेशन हो जाता है। पिछले दिनों एक कार्यक्रम में हमने बताया था स्त्री के भटकने के कारण। आज हम अविश्वास शब्द के साथ पुरुष पर प्रकाश डाल देते हैं। पुरुषों के लिए बहुत ध्यान से समझिएगा, हर पुरुष इसको बहुत ध्यान से देखे। पुरुष शब्द ही एक भटका हुआ शब्द है। जीवन में पुरुष के लिए जो सबसे अनिवार्य चीज है वो खैर हर एक किसी के लिए है। प्रथमे नार्जितः विद्या, द्वितीय नार्जितः धनम, तृतीय नार्जितः पुण्यम, चतुर्थे किम करिष्यति। विद्या के लिए जब हम लगे रहते हैं तो हम विद्या लेते हैं। द्वितीय अवस्था आती है 25 से 50 तो हम धन कमाते हैं, शास्त्रों में भी वर्णित है। और तृतीय नार्जित पुण्यम, तृतीय अवस्था 50 से 75 हमें पुण्य अर्जित करना होता है। ये सारी वर्गीकरण शास्त्रों के हिसाब से है और हम अपने जीवन को भी उसी हिसाब से लेके चलते हैं। <coughs> और ये बहुत सत्य है, बहुत एग्जैक्ट है। परंतु पुरुष ध्यान दे, मैं विषय से भटक नहीं रहा हूँ, अविश्वास पे आऊँगा, लेकिन पुरुषों पर थोड़ा सा प्रकाश डाल रहा हूँ। बचपन से लेके मृत्यु तक जो एक चीज पुरुष के साथ चलती रहती है, कॉमनली चलती है, मूलतः चलती है, वो है स्त्री, लड़की, गर्ल। ठीक, स्त्री के प्रति उसकी आसक्ति, उसका लगाव, उसका झुकाव मूलतः है, उसके जड़ में है, मूलतः है।
कभी-कभी ये झुकाव जब एक्सेस हो जाता है तो विकार बन जाता है, दुराव बन जाता है। यहाँ पे कुछ ऐसे भी समीकरण हमने देखे हैं जहाँ पर स्त्रियाँ खुद किसी खास की तरफ बहुत डीपली अट्रैक्ट होने लग जाती हैं और वो अट्रैक्शन एक सीमा क्रॉस करके फिर उसके किसी तरह के तमाम प्रभावों को डिस्ट्रॉय कर देता है, ख़त्म कर देता है, क्योंकि वो एक्सेस हो गया, वो ओवर हो गया, ज़्यादा हो गया। दोस्तों, एक गहरी चीज़ हम बताते हैं, जब व्यक्तिगत आप सब हमसे मिलने आते हैं तो भी मैं स्त्रियों के सामने भी बोलता हूँ, पतियों के सामने पत्नी को, पत्नी के सामने पति को, मैं सब कुछ ओपन है। जो आप देख रहे हैं वीडियो में वो व्यक्तिगत मिलेंगे तो भी मैं ऐसा ही दिखूंगा, ऐसे ही बताऊंगा। होता क्या है कि लक्ष्मी लक्ष्मी को आकर्षित करती है। आप देखेंगे कि जितने सेलिब्रिटी मेल हैं, पुरुष हैं, उनसे लड़कियां दीवानगी की हद तक प्यार करती हैं, पागलों की तरह पसंद करती हैं। प्यार वो उसी तरह का प्यार है जो एक लड़की एक लड़के को करती है, एक स्त्री एक पुरुष को करती है, वही वाला प्यार होता है। वो बहन वाला, दीदी और भैया वाला प्यार नहीं होता है, वो वही सेक्सुअल अट्रैक्शन का प्यार होता है। वो, वो बहुत ट्रू है, ये, ये यूनिवर्सल ट्रू है। इसको कोई माने ना माने, बट इस मंच पर हम इसको बहुत शालीनता के साथ शब्दों को रख रहे हैं। वो शारीरिक आकर्षण का ही प्यार है, वो बहुत फैक्ट है। तो ये बहुत सकारात्मक है, ये लक्ष्मी के साथ जुड़ा है, धन के साथ जुड़ा है। लक्ष्मी लक्ष्मी को खींचती हैं। हम बहुत धनवान हैं, हमारे पास बहुत पैसा है, तो ऑब्वियस सी बात है कि लड़कियां, स्त्रियां खूब अट्रैक्ट होंगी। वो चाहे राजनीति से जुड़ा हो कोई, चाहे क्रिकेटर कोई हो, या फिर कोई फिल्मी दुनिया का एक्टर हो। वहाँ पर एज भी कोई बार नहीं है, आयु का भी कोई बंधन नहीं है। ऐसे कोई समाज, समाज में हो, पचास साल का अधेड़ हो और वो कोई अट्ठारह साल की लड़की उसको आई लव यू बोल दे तो दोनों को पिटाई, दोनों की पिटाई हो जाएगी, समाज क्या कहेगा। लेकिन वो लेवल ऊपर है, वो जहाँ लेवल है वहाँ बावन पचपन साल के सलमान खान को अट्ठारह साल की लड़की आई लव यू बोल सकती है, क्योंकि वो लेवल दूसरा है। वहाँ पर समाज उमाज का बंधन और दायरा वो टूट चुका है, वहाँ पर एक आइकॉन है, वो, वो एक लेवल है। तो हम इस विषय को इसलिए दो तीन चीज़ें आज एक साथ अभी हम मर्ज कर रहे हैं। देखिए, एक तो ये विषय हो गया कि एक लेवल के बाद पुरुषों का झुकाव या पुरुषों के प्रति महिलाओं का झुकाव बढ़ जाता है, उसको हम सकारात्मक दृष्टिकोण से ढूंढें, उसमें हम तलाशें कि इसमें सकारात्मकता कहाँ कहाँ हो सकती है। लेकिन अगर उस झुकाव या फिर उस आ, बदलाव के कारण किसी का परिवार प्रभावित होगा तो उससे बड़ा पाप कुछ नहीं हो सकता, उससे बड़ा दोष कुछ नहीं हो सकता है। किसी का भी परिवार प्रभावित नहीं होना चाहिए। आपके शौक, आपके झुकाव, आपकी वजह से, आपके कारण कोई भी अगर दुखी होता है और आप उस कारण को दूर करने में सक्षम हैं तो दूर जरूर करें। आप अपने आप को रिजर्व रखें, यही आपके लिए शुभ होगा, यही आपके परिवार के लिए हितकारी होगा। तो एक सीमा के बाद अविश्वास, अब हम अविश्वास पे फिर से एक बार आते हैं। अगर आपके अंदर अविश्वास बहुत ज़्यादा आ गया है तो आप इसको खुद से दूर करिए। मैंने बताया था ना उस वाले वीडियो में कि औरत इस वजह से भी भटकती कि लो बहुत ज़्यादा शक करते हो, लो अब हम करके दिखाते हैं। ये भाव पुरुषों के मन में भी आता है। आपने अपने पति को पकड़ लिया, केस आए हैं आज, आप समझ जाइए कि अगर हम इतनी रात में ये विषय लेकर आ रहे हैं तो केस आया है कोई, तो मैं उसी पर आधारित ये बात बता रहा हूँ। मान लीजिए कि आपने अपने पति को पकड़ लिया किसी से बात करते हुए, चैटिंग करते हुए, चलिए मान लिया कुछ लूज टॉकिंग भी हुई है, आपने सर फोड़ौवल किया, अपना सर फोड़ा, उनका सर फोड़ा, तो क्या सर फोड़ने से, बिल्डिंग में हंगामा करने से, मार पीट झगड़ा करने से वो चैटिंग डिलीट हो जाएगी या उनके दिमाग से चैटिंग हट जाएगी? क्या होगा उससे? आपका विवेक कहाँ गया? करिए, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, करिए आप, लेकिन ये बता दीजिए कि उससे क्या मिलेगा। अगर आप गारंटी ले रही हैं कि इससे आपके पति में सुधार आ जाएगा तो कर डालिए आप, मैंने मना नहीं किया है, आप करिए, लेकिन गारंटी दीजिए। और अगर गारंटी नहीं दे सकती हैं तो क्यों कर रही हैं हंगामा? बच्चों पर क्या इंप्रेशन पड़ेगा? जस्ट वेट एंड वॉच। करना क्या चाहिए उसको सुनिए आप। आप मौका दीजिए, आप उनसे कहिए शालीनतापूर्वक कि आप ये गलत कर रहे हैं, इसका ये करने से ये ये दिक्कतें हो सकती हैं। हाँ, अगर एक हेल्दी रिलेशन रखना है तो आप छूट भी दे सकती हैं, एक दोस्ती, लेकिन उसका प्रभाव आपके परिवार पर नहीं पड़ना चाहिए। सिर्फ इस वजह से कि तुम उनसे क्यों प्यार करने लगे, तुम उनसे क्यों बात करते हो, वो एक लड़की है, वो आपके ऑफिस में काम करती है, वो आपकी कुलीग है, वो आपकी बॉस है, वो आप आपकी क्लाइंट है, इस वजह से तो नहीं ठीक है। एक औरत से बात करना ये बुरा नहीं है।
उसके साथ भी तो आपका पति सब कुछ कर रहा है ना। हाँ, नहीं कर रहा है तो आप इसके लिए स्टैंड लीजिए। अगर अपने दायित्वों से उसके कारण भागने लग गए हैं तो आप स्टैंड लीजिए, लेकिन अगर बाकी चीज़ें सब कुछ एज यूजुअल चल रही हैं तो लेट हिम डू, कोई दिक्कत नहीं है। बस ये देख लीजिएगा, दोनों से बता रहा हूं कि इस कार्रवाई के कारण, इस चैटिंग के कारण, इस प्रेमालाप के कारण, इस बुढ़ापे के मोहब्बत के कारण कोई प्रभावित ना हो, किसी का परिवार ना प्रभावित हो, कोई बच्चा दूध के कारण रोने ना पाए, कोई पत्नी एक साड़ी के लिए तरसने ना पाए, कोई पिता अपने पुत्र के साथ बैठने के लिए तड़पने ना पाए। ये सब ध्यान दीजिएगा, इन सब चीज़ों पे प्रभाव ना पड़े तो do whatever you want to do, everything is okay, कोई दिक्कत नहीं है, कोई समस्या नहीं। एक उपाय हम कर देते हैं उन समस्त महिलाओं के लिए जिनको लगता है कि उनके पति किसी और से इन्वॉल्व हो सकते हैं या इन्वॉल्व हो रहे हैं या इन्वॉल्व हुए हैं, उनके लिए लीजिए उपाय बता देते हैं। एक केले का पत्ता लीजिए, उस पत्ते पर केसर घोल करके और अपने पति का नाम सात बार लिखिए और उस पर दूर्वा, दूब घास, ग्रीन ग्रास ऑफ पार्क, दूर्वा पीस कर उसका रस निचोड़िए थोड़ा सा, और उस पत्ते को आप फोल्ड करिए दो तीन बार और कलावा, मोली जो रक्षा सूत्र पहनते हैं, कलावा से बांधिए और ले जा कर के शिवलिंग पर चढ़ा दीजिए, शिवलिंग के पास रख दीजिए। कहीं दूर दराज ले जाइएगा जहां आपको आपके पति को कोई ना जाने, पता चला खोल के कोई देख लिया तो पता चला कि आपके पति का नाम निकल आया। तो दूर दराज किसी शिव मंदिर में जाइए, शिवालय पे चढ़ा के आ जाइएगा। ये उपाय करिए, हमारी शुभकामनाएं हैं, आप सबका रिश्ता हमेशा मजबूत रहे, हम भगवान से प्रार्थना करते हैं। अपने समस्त दोस्तों को हम बताते हैं, सजोएं, आप रिश्तों को सजो कर रखें, हमारी शुभकामनाएं। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आप सबके प्यार के लिए। फिलहाल के लिए हमें अनुमति दीजिएगा। आप लोग खुश रहें, हंसते रहें, गुनगुनाते रहें और देखते रहें jyotish disha satya ki raah। नमस्ते, श्री राधे। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
आचार्य संतोषी जी के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है।
अधिक जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.